Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
जयपुर, राजस्थान के बांसवाड़ा शहर में कुछ दिन पहले पुलिस ने मसाज पार्लर की आड़ में चल रहे सेक्स रैकेट का पर्दाफाश किया था। पुलिस ने छापा मारकर मणिपुर की तीन युवतियों के साथ दो युवकों को गिरफ्तार किया था। पहले ऐसी खबर देश के बड़े शहरों से आती थी, लेकिन अब गांव और छोटे शहरों से भी ऐसी खबरें सुर्खियां बनने लगी हैं, जाए की चिंता की बात है। ताज़ा मामला देश के सबसे साक्षर राज्य केरल से है, जहां देह व्यापार का लेकर एक रिपोर्ट में चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। रिपोर्ट में सामने आया कि इस काम को करने वाले अब तेजी से तकनीक का सहारा ले रहे हैं। एजेंट अब WhatsApp जैसे सोशल ऐप का इस्तेमाल करके अपना काम आसानी से कर रहे हैं। यहाँ देह व्यापार में डिजिटल पेमेंट का मामला सामने आया है। इससे साफ आ गया है कि अब डिजिटल सुविधा का लाभ अपराध को बढ़ावा देने के लिए भी किया जा रहा है। Kerala state AIDS control society की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि राज्य में देह व्यापार में पैसों के लेन देन के लिए WhatsApp सहित अन्य ऐप का इस्तेमाल किया जा रहा है। के ने कुछ अंगों के साथ मिलकर यह रिपोर्ट तैयार की है। रिपोर्ट में यह बात सामने आई है कि जिस्म फरोशी के लिए लोगों को WhatsApp से मैसेज किया जाता है, उनसे मिलने के लिए समय और जगह तय किया जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक अधिकतर महिलाएं जो इस काम में लिप्त हैं वे गरीब घरों से संबंध रखती हैं, लेकिन कई ऐसे लोग भी हैं जो कि बड़े परिवार से आते हैं। उन्होंने कम समय में अधिक पैसे कमाने के लालच में ऐसी महिलाओं ने इस गलत काम का चुना है। वहीं इस काम में तीसरी श्रेणी भी है, जिसमें वो लोग हैं जिन्हें लग्जरी लाइफ चाहिए और इसी का लेकर के इस दलदल में आ जाती हैं। संस्था के प्रोजेक्ट डायरेक्टर आर रमेश के मुताबिक हम लगातार इन लोगों से मिलते हैं और उन्हें मेडिकल चेकअप देते हैं, जिससे कि यौन संबंध से होने वाली बीमारियों पर रोक लगाई जा सके।